इस विडियो में आप अपनी सिलाई मशीन से जुड़ी कुछ मूल बाते जानेंगे। इन बातों को समझने के बाद आप अपनी सिलाई के साथ बहुत प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सुई बदलना आना चाहिए। आपको समय समय पर नीडल चेंज करना होगा, क्यूंकि नीडल हमेशा के लिए नहीं चलेगा। और तो और आप अपनी अलग-अलग प्रोजेक्स के लिए विविद प्रकार की नीडल्स का प्रयोग करेंगे। अगर आप बेसिक स्टिच भी कर रहे हो और आपको ऐसा लगे कि सिलाई लाइन से बाहर जा रही है, तो आपको नीडल बदलना चाहिए। नीडल बदलने के लिए नीडल क्लैम पेच को बाही तरफ घुमा कर धीला करें। नीडल क्लैम से नीडल निकालें। आप देखेंगे कि नीडल का एक सिरा एक तरफ से चप्टा है और दूसरी तरफ से गोल होता है। नीडल को वापस लगाने के लिए उसे ध्यान से उपर नीडल बार की स्टॉपर तक सरकाएं। ध्यान रहें कि नीडल का चप्टा हिस्सा नीडल बार की तरफ हो। नीडल ख्लैम पेच को कस कर घुमाएं ताकि नीडल हिले नहीं। अब हम रील लपेटना सीखेंगे। विविद रंग के कपड़ों पर काम करते समय जब आपको मैचिंग धागे का प्रयोक करना हो तो ये आपके काम आएगा। रील होल्डर को उपर की तरफ खीच के इसमें रील डालें। अब एक्स्टेंशन टेबल को हटा दें। कवर खोल कर शटल में से बॉबिन केस निकालें। अब बॉबिन को केस से अलग कर दें। अब रील से धागा खीचे उसे थ्रेट गाइड के नीचे से पार करें। धागे को बॉबिन के छेट से गुजारें। बाबिन को बाबिन वाइंडर स्पिंडल में से इस तरह रखें कि धागे का खुला सेरा उपर हो। अब बाबिन वाइंडर स्पिंडल को दहनी और धखेल कर बैलन्स वील को बाहर खीचे। इससे मशीन अलग हो जाएगी और आप धागा समेट पाएंगे। धागे को इस तरह पकर कर फुट कंट्रोलर दबा कर मशीन चलाएं। धागा दो-तीन राउंड लिपट जाने पर मशीन बंद करें और बाबिन पर लगाए अतिरिक धागे को इस तरह से काट लें। अब धागा लिपटना तब तक जारी रखें जब तक बाबिन पूरी तरह से भर ना जाएं। बाबिन वाइंडर अपने आप रुक जाएगा। अब धागा काटें बाबिन होलर को बाई और धके लें। बबिन को बबिन वाइंडर स्पूल से निकालें, उसे केस में इस तरह से रखें कि धागा बाई और से खुलें, धागे को टेंशन प्लेट में फसा कर खीचें, ध्यान रहें कि केस में बबिन बाई और घूमना चाहिए, अब बबिन को शटल असमली में उसकी क्लाच लीवर वाली साइट से डालें, शटल को कवर करके एक्स्टेंशन टेबल लगा दें, अब आप मशीन को थ्रेट करना सीखेंगे, बैलन्स वील को खुद की तरफ घुमा कर थ्रेट टेक अप लीवर को पूरी तरह से उठाएं, अब धागे को मशीन पर लगी उपर वाली थ्रेट गाइड एक में फसाकर धागे को स्पूल के करीब रख नीचे की और खीचे, और पॉइंट दो में लगाकर एरोस के मुताबिक यू टरन लें, अब धागे को टेक अप लीवर में दाइने से बाई और गुमा कर पॉइंट थ्री में फसाएं, धागे को नीचे की और लाएं टेक अप लीवर आई पॉइंट चार में फसाएं, नीडल बार थ्रेट गाइड के पीछे से धागे को बाई और पॉइंट पाँच पर सरकाएं, ध्यान रहे कि नीडल उंचा हो, नीडल थ्रेडर को नीचे की और लाएं और उसकी सहायता से धागे को नीडल में पिरोएं, प्रैक्टिस से ये आसान हो जाएगा, तो एक दो बार प्रयतनस जरूर करें, अब बाही हाथ में धागा हलके से पकड़ें और नीडल को बैलन्स वील अपनी और गुमा कर नीचे नीडल प्लेट तक डालें, नीडल थ्रेड को खीच कर बॉबिन थ्रेड को नीडल प्लेट से इस तरह उपर लाएं, अब धागे को पकड़ कर प्रेसर फुट को नीचे सरकाएं, अब मशीन को एक शांदार स्टार्ट देने से पहले एक आखरी बात का ध्यान रखें, अतिरिक्त पाश ना सिल जाएं, इसलिए नीडल थ्रेड का तनाव चेक करें, अगर धागा धील तो वो बार-बार तूट सकता है, और अगर ज्यादा सकत हो, तो थ्रेड टेंशन डायल को शोन्य से नौ तक नियमित किया जा सकता है, नौ पर धागा अधिकतम तना रहेगा, फैब्रिक सिलने के लिए थ्रेड टेंशन को तीन पर रखना सही है, अब आपका मशीन सिलने के बिल्कुल तयार है, बस आपको पैटन चुनना है, उशा जनोमी इन बिल्ट पैटन्स के साथ आता है, आप कौन सा मॉडल चुनते हैं, इस पर निर्भर है, उधारन के तौर पर अगर आपको जिगजग पैटन चाहिए, तो पैटन सिलेक्टर डायल को C पर रखें, और सलाई में माहिर बन गए हैं.